किसानों की आमदनी डबल करूंगा ये उन्होंने कहा था, वही गारंटी। और एमएसपी मैं बढ़ाऊंगा और एमएसपी को मैं लीगल स्टेटस दूंगा ये कहा था, यही उसकी गारंटी। और अपने कार्यकाल में उन्होंने ऐसा कोई बड़ा काम नहीं किया जो सारे देश के जनता को, युवाओं को, किसानों को उससे लाभ हो। अब युवा तो नौकरी के लिए तड़प रहे हैं, रास्ते पे आए हैं और इन्फ्लेशन इतना बड़ा है, आ, सभी दाम खाने पीने के और सभी चीज़ें आकाश को पहुंचे हैं, उसकी उनको फिक्र नहीं है, इन्फ्लेशन की, अनएम्प्लॉयमेंट की। और जो उन्होंने पहले पिक्चर बताया, वो क्या बोलते, ट्रेलर बोलते थे वो, तो उस ट्रेलर में ना डीजल की कमी दिखा रही, ना पेट्रोल का दिख रहा है, ना और किसी गैस का, कुछ भी नहीं है। क्या है? और इसने आके इतना बढ़ा दिया कि किसी सरकार ने छोटे से टेन्योर में सैकड़ों रुपए नहीं बढ़ाया। और ये आदमी जो 10 साल में गरीबों के लिए कुछ नहीं कर सका, ये सब उदाहरण है आपके पास। तो उसी की फिर manifesto देखना ये और उसको विश्वास करना ये ठीक नहीं है। और इससे ये साबित होता है कि लोगों के लिए उन्होंने कुछ देने के लिए उनके पास नहीं है।
ये जो गोल पोस्ट बदलने की जो बीमारी है ना, ये इस देश में कभी किसी सरकार को पहले नहीं है। अब दो हज़ार सैंतालीस पे पहुंच गए जनाब। पूछिए इनसे कि किसानों की आय दुगनी, जैसा कि अमिताभ दुबे जी बता रहे थे कि 2022 में करनी थी, अब उसका गोल पोस्ट भी बदल गया होगा। तो ये गोल पोस्ट बदलने जो 2014 में कहा, 19 में आपने न तो उसका कोई लेखा जोखा दिया, कोई अकाउंट नहीं दिया, कोई खाता बही सामने नहीं रखा। 19 में आपने नए जुमले नए गोल पोस्ट के साथ रख दिए। 2024 आते आते आप सैंतालीस पे चले गए। 2036 में हम ओलंपिक कराएंगे, अब ये भी लिखा हुआ है उसमें। आप कहां हो गए? आप सरकार में हो गए क्या? आप पांच साल का हिसाब दीजिए और अगले पांच साल की अपनी बात करिए। ये गोल पोस्ट बदलना, ये सन बदल देना, जो सबके लिए घर बनाना था, अब उसको विकसित राष्ट्र में डाल दिया, मतलब वो भी दो हज़ार सैंतालीस तक चला गया।
बड़ी सफाई से ये झूठ बोलते हैं, लेकिन इतनी बार बोल चुके हैं कि अभी एक्सपोज हो गए, अब लोगों को समझ में आ गया कि मोदी की बात पर या modi ki Guarantee पर कोई भरोसा नहीं कर सकते, क्योंकि वो सरेआम झूठ बोलते हैं। अभी कहा था कल किसी इंटरव्यू में, बहुत कम इंटरव्यू देते हैं लेकिन इलेक्शन में देते हैं, कि मैं अपने बाल सफेद करता हूं। हुजूर, आप सिर्फ बाल नहीं सफेद करते, आप झूठ भी बड़े सफेद पोश ढंग से पेश करते हैं।
देखिए, आज Bharatiya Janata Party ने घोषणा पत्र नहीं, जुमला पत्र पूरे देश को दिया है, क्योंकि 10 साल सरकार चलाने के बाद भी वो अपने एक भी वादे को पूरा नहीं कर पाए हैं। उन्होंने वादा किया था युवाओं को कि बहुत हुई बेरोजगारी की मार, अब की बार मोदी सरकार हर साल 2 करोड़ नौकरियां दी जाएंगी। लेकिन आज देश का बेरोजगारी का आंकड़ा इस देश के इतिहास में सबसे ज्यादा है। 25% युवा बेरोजगार हैं, 45% फ्रेश ग्रेजुएट बेरोजगार हैं। महंगाई अपनी चरम सीमा पे है। मोदी जी ने कहा था बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। लेकिन पेट्रोल का दाम 75 रुपए से 100 रुपए पे पहुंच गया, डीजल का दाम 55 रुपए से 90 रुपए पे पहुंच गया, गैस के सिलेंडर का दाम 300 रुपए से बारह, बारह सौ रुपए पर पहुंच गया। आज एक आम परिवार के लिए घर चलाना लगभग असंभव हो गया। स्वास्थ्य सुविधाओं की बात करिए, आयुष्मान भारत की बात करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। जितना खर्चा पूरे देश में आयुष्मान भारत पर हुआ है वो दिल्ली के स्वास्थ्य बजट से कम है। दिल्ली में स्वास्थ्य का बजट 9,500 करोड़ है, लेकिन पूरे देश में आयुष्मान भारत पर सिर्फ 8,000 करोड़ का खर्चा हुआ है। आप किसानों की बात करिए, इसी जुमला पत्र में 10 साल पहले कहा गया था कि किसान की आय को दुगुना करेंगे। आज वो वादा गायब हो गया। अब उनकी हिम्मत भी नहीं रही है उस वादे को इस रखने की अपने घोषणा पत्र में। कहीं पर भी इस पूरे manifesto में एमएसपी कानून की बात भी नहीं की गई है। ये वही सरकार है जिन्होंने कील लगाए, जिन्होंने तारे लगाई, देश के अंदर सरहद बना दी, जब किसान मोदी जी से आके बात करना चाह रहे थे।
Well, what people want to know is why unemployment is at its zenith. What people want to know is why the common man is reeling under the burden of inflation. What people want to know is the MNREGA budget, which is an indicator of rural distress, has gone up from 33,000 crores to almost 90,000 crores in the past 10 years. So there are real issues on the ground which are troubling people. And these mythical mirages of 2047 or 2147, this, these are not going to impress people. The discontent on the ground is going to translate into an electoral, uh, defeat for the NDA BJP government.